आज हम बनाएँगे moong dal ka chokha. ये बिहारी स्टाइल moong dal ka chokha है, जो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हैं। और खाने में तो इससे कहीं सौ गुना ज़्यादा टेस्टी लगता है। और हेल्थ के लिए तो ये इतना बढ़िया है कि मैं आप खुद ही देख लें और ख़ुद ही आप समझ सकते हैं कि ये कितना हेल्दी है। और इसको बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं क्योंकि इसमें हरे प्याज और मिर्च वगैरह डले होते हैं, थोड़ा सा नींबू वगैरह स्पाइसी बनता है तो चटपटा लगता है, तो इसको बच्चे भी बहुत ही प्यार से खाते हैं। तो इस दाल को आप बनाइए और अपने बच्चों को भी खिलाइए, पूरी फैमिली इंजॉय कीजिए। तो चलिए हम चलते हैं रेसिपी की ओर। तो इस दाल को बनाने के लिए हमें साबुत मूंग चाहिए होगा। तो मैंने एक कटोरी साबुत मूंग ले लिया है। इससे हम चार से पाँच लोगों के लिए दाल बना सकते हैं। तो ये एक कटोरी दाल हम ले लेंगे और इस दाल को हम रोस्ट कर लेंगे गैस पे। तो इसको हम दो बार में या तीन बार में, जैसे वो भी आपको सही लगे उस हिसाब से आप इसको रोस्ट कर लें गैस पे रख के। पैन गरम करके इसको हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। गैस को हम मीडियम ही रखेंगे कि हमें जलाना नहीं है, इसको भुनना है एकदम अच्छे से खुशबू आने तक। मूंग दाल को जब हम भुनेंगे तो इसमें से खुशबू आएगा, तो खुशबू आने तक इसको हमको भूनना है। आधा आधा करके मैं दो बार में इस एक कटोरी दाल को भून लूँगी। जब ये हल्का सा ब्राउन ब्राउन सा हो जाएगा, बिल्कुल डार्क नहीं करना है, हल्का हल्का ब्राउन सा दिखने लगेगा, तो हम गैस बंद करके अपना दाल शिफ्ट कर लेंगे। फिर दाल को हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो मिक्सी का जार में डाल के दाल को ठंडा कर लेंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो मिक्सी के जार में रख के एक बार हम मिक्सी चला देंगे, ज़्यादा नहीं चलाएंगे, हम एक बार चलाएंगे, फिर देख लेंगे, और नहीं तो फिर एक बार और चलाएंगे, ज़्यादा नहीं चलाएंगे, क्योंकि हमें इसमें कम से कम सेवेंटी एट्टी परसेंट साबुत दाल ही चाहिए और ट्वेंटी परसेंट रख सक बोल सकते हैं कि टूटे हुए दाल होने चाहिए। तो मतलब इस तरह से ज़्यादा साबुत होगा और थोड़ा सा दो टुकड़ों में दाल चाहिए, तो इस तरह का हमें चाहिए। तो ये दाल मेरा हो गया है। अब इसको मैं धो लूँगी, वॉश कर लेंगे इसको हम पानी से, दो तीन पानी से जैसे हम दाल को धोते हैं उस तरह से दाल को हम धो लेंगे। फिर हम एक प्रेशर कुकर ले लेंगे, प्रेशर कुकर में इस दाल को डाल देंगे और इस दाल को डाल के फिर हम जिस कटोरी से हमने पानी लिया है उसी कटोरी से हम चार या पाँच कटोरी पानी ले लेंगे। चार भी ले सकते हैं, पाँच भी ले सकते हैं। हम पहले चार ही लेके बना लेंगे, अगर ज़रूरत पड़ेगा तो एक कटोरी फिर बाद में हम गर्म पानी मिक्स कर सकते हैं, इसलिए स्टार्टिंग में हम चार कटोरी पानी लेंगे। तो इस हिसाब से आप भी अपना दाल बनाइए। तो ऐसे फिर मैं इसमें एक चुटकी हल्दी डाल देंगे, एक चुटकी या दो चुटकी हल्दी डाल देंगे, क्योंकि बिहार का रेसिपी है ये और हम बिहार से हैं तो बिहार में बिना हल्दी का हम नहीं खाते हैं, हमें हमारा हमें शुभ नहीं मानते हैं, हम अच्छा नहीं मानते हैं, तो हम बिना हल्दी का कोई भी रेसिपी नहीं बनाते हैं जो सब्जी दाल वगैरह होती है। तो मैंने दो चुटकी हल्दी भी डाल दी है और ये सब्जी ज़्यादा हल्दी नहीं डालेंगे क्योंकि ये दाल हमें जो है वो ग्रीन ग्रीन ही चाहिए, साबुत मूंग से बना हुआ है, इसका कलर बनने के बाद हमें ग्रीन ही चाहिए, ये ग्रीन ही अच्छा लगता है, तो इसलिए हम ज़्यादा हल्दी नहीं डालेंगे, बस एक चुटकी हल्दी डाल देंगे। अब मैं प्याज काट लेती हूँ, दो तीन प्याज काट लेंगे, हम बारीक बारीक चॉप्ड कर लेंगे, बिल्कुल बारीक बारीक जैसे हम काटते हैं तो उस तरह से हम काट लेंगे प्याज को। और दो तीन हरी मिर्च भी काट लेंगे इस, और नींबू को भी काट के रख लेंगे।
दाल को हम दो तीन प्रेशर लगा देंगे, ज़्यादा नहीं लगाएँगे, दो प्रेशर में दाल हमारा कुक हो जाएगा। मूंग का दाल है, बहुत जल्दी पक जाता है। तो बस दो दो सीटी लगा के बाद हम गैस बंद कर देंगे और फिर दाल हमारा रेडी हो जाएगा, पक जाएगा। बस पक जाना चाहिए, बिल्कुल मिक्स टूटना नहीं चाहिए, साबुत दाल होना चाहिए। अब इस तरह से हमारा दाल हो जाएगा, उसमें हम कच्चा सरसों तेल डाल देंगे सीधा एक से दो चम्मच और स्वादानुसार नमक डाल देंगे। पहले हमने नमक नहीं डाला है, इसमें हर कुछ कच्चा ही डलता है। एक मिनट के लिए ढक देंगे ताकि वो नमक तेल सब मिक्स हो जाए अच्छे से। अब हमें अगर पूरा दाल खर्च करना है तो पूरे दाल का हम बना लेंगे और अगर हमें कम बनाना है तो हम जिस बाउल जितना हमें खाना है उतना हम दाल ले लेंगे और इसको हम रेडी कर लेंगे खाने के लिए। और इस दाल को बाद में हम फिर से जब खाएँगे तो फिर उसको गर्म कर लेंगे और ज़रूरत होगा तो फिर हम गर्म पानी मिला लेंगे। तो उस हिसाब से इस दाल को हम बना लेंगे। तो अब इस, ये दाल ले लिया मैंने, एक लोगों के लिए जितना दाल खाना है तो एक लोग, दो लोग खा लें, जितना भी उतना बना लेंगे हम उसमें। और जितना स्वादानुसार हरी मिर्च डाल लें, जितना भी आप खाते हो कम ज़्यादा। मेरे घर में थोड़ी सी ज़्यादा खाई जाती है हरी मिर्च वगैरह तो मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ एक चम्मच भर के। तो इस तरह से हरी मिर्च डाल देंगे हम। और उसके बाद हम कच्चा प्याज जो है हमारा कटा हुआ, एक दो चम्मच वो भी अपने स्वादानुसार डाल दें। और मन हो तो धनिया भी काट के आप डाल सकते हैं, हम तो धनिया नहीं डालते हैं, मन नहीं है तो नहीं डालते हैं, है तो डाल दिया, बट आज नहीं मन है तो नहीं डाल रहे हैं, तो इस हिसाब से जो मन हो वो करें। और नींबू कस के डालें, नींबू एकदम कस के एक दो टुकड़ा इसमें डाल दें, मतलब जितना चार लोगों के लिए दाल बनाए तो उसमें एक से डेढ़ नींबू चला जाएगा। और अगर हम थोड़ा थोड़ा बना रहे हैं तो उस हिसाब से नींबू का टुकड़ा अच्छा से, नींबू अच्छा से डालें। तो कच्चा प्याज हो गया, हरी मिर्च कच्चा हो गया, नमक तेल सब कच्चा है, ऊपर से नींबू, तो एक चाट जैसा ये दाल बनता है। ये चोखा जो है वो बिल्कुल सोचिए तो एक चाट की तरह है। और इस दाल को खाने के फ़ायदे तो आप समझ ही सकते हैं कि ये हरा मूंग है तो इसको और इतना इसमें कोई भी स्पाइस वगैरह नहीं मिक्स किया गया है। इसको कितने मतलब सादगी से बनाया गया है, बहुत ही अच्छे तरीके से, मतलब इसको कह सकते हैं कि ये बहुत ही हर्बल तरीके से बनाया गया है ये दाल का चोखा। तो इसको गरम गरम रोटी के साथ आप सर्व कीजिए और आप इस दाल को मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं क्योंकि देखने में भी बहुत सुंदर लगता है बनने के बाद। और फिर इसको आप अच्छे से डेकोरेट कर लीजिए, नींबू वींबू धनिया वनिया सजा दीजिए, मारिए तड़का और बस बहुत ही स्पाइसी दाल बनेगा ये, बहुत ही चटपटा बनेगा। इसके साथ चपाती, रोटी, चावल जो भी आपको इच्छा हो अपनी मर्जी के हिसाब से खाइए। मन हो तो सूखी सब्जी, चावल, आलू वगैरह, आलू फ्राई जो भी होता है, चोखा वगैरह बना लें और मस्त एंजॉय करें अपने दोस्तों के साथ और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और बच्चे तो जम के खाते हैं इस दाल को क्योंकि ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है नींबू प्याज के साथ, तो उन्हें बहुत ही मज़ा आता है। तो इस तरह से ये है बिहारी moong dal ka chokha. अगर रेसिपी अच्छा लगता है आप लोगों को और तो जो भी है तो आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें चैनल को।
नींबू निचोड़ने के लिए आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं तो हाथों से ही कर लेती हूँ, मैं मम्मी हूँ तो मम्मी की तरह हाथों से ही प्यार से नींबू को निचोड़ लेते हैं। एक टुकड़ा मैंने डाल दिया, एक टुकड़ा छोटा सा मैं और डाल दूँगी, क्योंकि दाल के ये बाउल मेरा थोड़ा बड़ा है तो इतने बड़े बाउल में मैं दो टुकड़ा नींबू छोटे छोटे टुकड़े हैं छोटे छोटे पीस हैं नींबू के तो मैंने दो नींबू निचोड़ दिया। इसको अच्छे से मिक्स कर दें और इस दाल को गर्मा गर्म सर्व करें, बिल्कुल गर्मा गर्म चपाती के साथ सर्व करें, गर्मा गर्म दाल। तो देखिए फिर कितना मज़ा आता है। और फिर आप मेरे कमेंट बॉक्स में आके कमेंट कीजिए कि आपकी दाल कैसी बनी और आपको ये रेसिपी कैसा लगा। Thank you.